अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो फिर बच्चों, जैसे आप सभी को मालूम है, हम क्लास फोर्थ इंग्लिश पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो फिर चैप्टर नंबर फोर, इसकी स्टोरी रीडिंग और इसके जो भी एक्सरसाइज थे ये सारे हमने कर लिए हैं। तो फिर आज हम करने वाले हैं ग्रामर का पोर्शन, जो कि होगा हमारे पेज नंबर 40 पे। तो फिर ग्रामर में आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे read this table of different kinds of adjective and their examples. हमें यहाँ पे कुछ एडजेक्टिव्स दिए हुए, ठीक है, और उनके एग्जांपल्स दिए हुए हैं, हमें उनको देखना है। अब सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि एडजेक्टिव किसे बोलते हैं। तो फिर एडजेक्टिव हम बोलते हैं जब भी हम किसी चीज़ की क्वालिटी को बयान करते हैं, हम उसको क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एडजेक्टिव के बहुत सारे किस्म्स होते हैं, यानी कि काइंड्स होते हैं, जैसे कि एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, ठीक है, adjective of quantity, demonstrative adjective, possessive adjective, numerical adjective और इंटरोगेटिव एडजेक्टिव। अब ये जो यहाँ पे हमें काइंड्स दिए हुए हैं, हमें पहले उनको समझना है कि ये सारे क्या है। जैसे कि एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, हम एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी किसे बोलते हैं? जब भी हम किसी चीज़ की क्वालिटी को, यानी कि किसी चीज़ की सिफत को बयान करते हैं, हम उसे क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। अब सेकंड एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। अब एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हमें ये बोलता है कि कोई भी चीज़ किस मिकदार में है, ठीक है, क्या वो ज़्यादा है या वो कम है। अब थर्ड वाला डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। अब ये जो डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होता है, डिमॉन्स्ट्रेट में हम क्या करते हैं, किसी चीज़ को दिखाते हैं, यानी कि पॉइंट आउट करते हैं, ठीक है। जैसे किसी चीज़ की तरफ उंगली करके बोलना, जैसे कि ये बैग मेरा है या फिर ये बुक मेरा है, ठीक है, तो फिर उसको हम क्या बोलेंगे, डिमॉन्स्ट्रेटिव बोलेंगे। अब फोर्थ वन हमें आता है पॉजेसिव एडजेक्टिव। अब हम पॉजेसिव किसे बोलते हैं, जब कोई किसी चीज़ पे हक जताता है, ठीक है, यानी कि जब वो उस चीज़ को ओन करता है तो फिर उसे हम क्या बोलते हैं, पॉजेसिव बोलते हैं। अब फिफ्थ हमें दिया हुआ है न्यूमेरिकल एडजेक्टिव। न्यूमेरिकल एडजेक्टिव हम किसे बोलते हैं, जब कोई भी चीज़ किस में नंबर में दिया हो, जैसे कि एक, दो, तीन, ठीक है, ऐसे जब भी कोई चीज़ नंबर में शो होता है तो फिर हम उसे क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल एडजेक्टिव बोलते हैं। तो फिर अब लास्ट हमें आता है इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव। अब इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव हम किसे बोलते हैं, जब भी हम किसी चीज़ के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, जैसे कि डब्ल्यू एच, जो भी चीज़ डब्ल्यू एच फैमिली से बिलोंग होगा वो किस में फॉल होगा, इंट्रोगेटिव में फॉल होगा, यानी कि क्वेश्चन, क्वेश्चनिंग में। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे दिया हुआ है they heard a loud roar, वो उन लोगों ने सुना क्या, एक ज़ोर की गुर्राने की आवाज़, यानी कि ज़ोर से गुर्राने की आवाज़। अब यहाँ पे लाउड आ रहा है, ठीक है, तो फिर ये जो लाउड है यानी कि ये जो ज़ोर है ये मेरे किसको बयान कर रहा है, क्वालिटी को। जैसे कि ये क्वालिटी किस में होता है, शेर में होता है, ठीक है। जो ये शेर है वो ज़ोर से गुर्राता है, ठीक है। तो फिर जब भी हम इस चीज़ की क्वालिटी को बयान करते हैं तो फिर हम क्या बोलते हैं, उसे एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी बोलते हैं। अब जैसे कि मैंने बोला क्वांटिटिव में, अब यहाँ पे एग्जांपल हमें दिया हुआ है अ फ्यू मिनट लेटर, कुछ मिनट के बाद, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैंने फ्यू बोला यानी कि कम, अब ये इसने ये मुझे बोला कि वो चीज़ किस मिकदार में है, जैसे कि कुछ मिनट बाद, ठीक है, इस तरह। तो फिर क्वांटिटिव उस चीज़ को दिखाता है। अब जैसे that rocket is too low, ये जो रॉकेट है दैट यानी कि इसने क्या किया, पॉइंट आउट किया, ये रॉकेट, that rocket, वो रॉकेट, ठीक है, यानी कि वो बहुत धीरे से चल रहा है, यानी कि इसने क्या किया, डिमॉन्स्ट्रेट किया। यानी कि जैसे कि this pen is mine, ऐसे भी हम बोल सकते हैं, ठीक है, this pen is mine यानी कि ये पेन मेरा है, हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया, दिखाया, तो फिर इनको हम क्या बोलते हैं, डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोलते हैं। अब उसी तरह possessive, hold on to your helmets, आप अपने हेलमेट्स को पहन लो, ठीक है, यानी कि होल्ड ऑन टू पहन लो, ठीक है। इसने क्या दिखाया कि तुम अपने हेलमेट्स पहन लो, इसने इस चीज़ की पोजेस यानी कि ऑन दिखाया। अब जैसे न्यूमेरिकल में एग्जांपल था the two siblings drove the sleds, यानी कि जो वो दो सिबलिंग्स यानी कि जो भाई बहन थे उन लोगों ने स्लेट्स को चलाया। तो फिर यहाँ पे हमें नंबर में आ रहा है टू, जैसे कि वो लोग कितने नंबर में थे, जैसे दो थे, तीन थे, चार थे, ठीक है। तो फिर जब भी कोई चीज़ नंबर में शो होगा वो हम किस में लिखेंगे, न्यूमेरिकल एडजेक्टिव में। अब जैसे whose friend was Biff, Biff के दोस्त कौन था, अब यहाँ पे हमें डब्ल्यू एच फैमिली से आ रहा है, यानी कि क्वेश्चनिंग, हुज फ्रेंड, किसका दोस्त, ठीक है। तो फिर लास्ट में यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी है, तो फिर ये हमें किस में आएगा, इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव में आएगा। तो फिर ये था मेरा काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव्स और इसके कुछ एग्जांपल्स। कल हम करेंगे इसके क्या एक्सरसाइज, जो कि होगा मेरा पेज नंबर 41 पे। मुझे उम्मीद है बच्चों आज आप लोगों ने ये टाइप्स समझ लिया होगा। कल हम इसके एक्सरसाइज करेंगे। आज के लिए खुदा हाफिज़।